फतेहपुर के हतगाओं थानाक्षेतर एलाके में नाबालिक के साथ गैंगरेप का मामला सामने आया है जहां तीन दोस्तों ने मिलकर नाबालिक के साथ गैंगरेप की घटना को अंजाम दिया इस दोरान आरोपियों ने पीड़ता का शलील वीडियो भी बना लिया बताय जा रहा है कि पीड़ता अपने खेत से वापस घर जा रही थी तब ही आरोपियों ने उसे अगवा कर इस वारदात को अंजाम दिया वहीं घटना की जानकारी मिलेने के बाद पोलिस ने दो आरोप किया और दूसरे व्यक्ति ने उसकी वीडियो क्लिपिंग बनाया इस सम्बंद में उनकी तहरीर के आधार पे थाना अधगावं पर अव्योग पंजिक्वित किया गया है और दोनों आरोपियों को पुलिस ने गिरफतार कर लिया है उधर हमीरपुर में एक नाबालिक बलातकार पीड़ता के साथ दो बारा गैंगरेप की घटना सामने आई है जहां आरोपियों ने पीड़ता को इसके घर से अगवा कर दो दिन उसके साथ गैंगरेप किया वहीं जब पीड़ता ने पुलिस में मामले की शिकायत की तो पुलिस ने भी कोई सुनवाई नहीं की पेलाहल पीड़ता इंसाफ की उमीद में दरदर की ठोकने खा रही है पतेहपुर से नितेश श्रीवास्तव और हमीरपुर से रवेंदर सिंग पंजाब के सिरी टीवी